आप सभी को दुरुगा पूजा की हार्दिक शुवकामनाय विद्या परिवार की ओर शे मादुरुगा आपके जीवन में खोसिया ही खोसिया लाए और दुख के आये भी तो उसका चाया भी आपके सरीर को टच ना करे आप उससे निपट सके ऐसा शक्ती मादुरुगा आपक बिद्या एजुकेशन के नए केमपस जहां मैं भविस्व में बिद्यार्थियों के लिए और भी बेहतर करने के लिए उस सिक्षा के लिए इस केमपस को निरंतर अपने और अपने बिद्यार्थियों के द्वारा इसको मैं बेहतर प्रकृति के गोध जैसा बनाने का प्रि आती है और सभी लोग को हम हरदिक शुव कामनाया देता हूं यहां जो आप ब्रिक्ष देख रहे हैं आज से एक वर्स पहले हमारे ही सभी विद्यार्थियों के द्वारा और हमारे सभी विद्या एजुकेशन के शुवचिंतकों के द्वारा यहां पंद्रह सभी ब्रिक्ष लगाए गए और सभी ब्रिक्ष आज हरा भरा होकर काफी बेहतर यहां खुशनुमा महौल देख रहे हैं कि यहां पर बना पा रहा है और यह विद्या एजुकेशन का आने वाला भविश्य का कैमपस होगा अभी हम और आपको कैमपस के आगे का सीन भी हम दिखाएंगे तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे पूरे सभी ब्रिक्ष यहां अभी एक साल में ही अपने लंबे उंचाई को प्राप्त कर चुका है लगबग सभी पेड़ हमारे यहां 20-25-22 फिट के लगबग उंचाई पे सभी आ चुके हैं मातर एक डेढ़ वर्सों में ही यह सभी विद्यार्थियों के कारण ही संभव है जो निरंतर यहां जब छुटी में होते हैं तो हमारे साथ सभी कभी कभी आते भी हैं यह गनवरी जी हैं जो यहां पे 24 घंटा निरंतर अपना सुरक्षा परदान करते हैं बिरिक्षों के सेवा देते हैं यहां हमारे साथ आस्तोष आनंद देख रहे हैं जो कभी फुर्षत में आज भी यहां हमें लाने वाला ही आस्तोष ही हैं कि सुबा ही उठाया कि आज चले वहीं और छोटियों में मैं हमेशा ब्रस छोड़कर दातुन से ही मुह देता हूँ और जब छोटी में होता हूँ तो यहां जरूर आता हूँ प्रकृति के गोद में मुझे बहुत बढ़िया लगता है विद्या एजुकेशन का कैंपस जो सबसे पीछे आप ब्रिक्ष देख पा रहा है वहां तक लरगातार कैंपस है अभी इसमें धान की खेती हो रही है जो हमारे छोटे भाई के देखरेक में और जो गनौरी जी दिखाए इन लोगों के मेहनत से आज यहां धान में भी हम देखे आज की सभी धान की बाली यह भुटने वाले हैं और यह केविन जहां मोटर और तमाम स्विचाई के यहां प्रबंधन किये जाते हैं यह आप देख पा रहा हैं विद्या एजुकेशन का ट्रेक्टर जो यहां के पूरे फॉर्म हांस को जोतने का कारिय करता है अब अभी हम तलाब पे आपको ले चलते हैं जो प्रकृति भातावरन को और सुन्दर द्रिश्य बनाता है तो अब आपको हम लेके आया हैं अपने विद्या एजुकेशन के तलाब केमपस पे तलाब केमपस पे आप जैसा की देख पा रहे हैं यहां बड़े-बड़े अनार और सभी सब फले हुए हैं यह काफी बड़े-बड़े यहां पे अनार है और इसके साथ-साथ यहां हंस और तमाम जो जीब जनतु हैं बिल्खुल प्रकृतिक वातावरान आपको एकदम प्रकृतिक वातावरान यहां पर मिलेंगे आजाओ आओ आजाओ जली से आजाओ देख पा रहे हैं हमारे हन सभी इसके बाद यहां पर हम लोग देखें बड़े से सब पेड़ और सभी इह हम अभी दियार्थियों के द्वारा हीं लग आया गया नहीं आप देख पह रहे होंगे वह बैयर के पीड़ और इसमें सवस्ति पूजरा में हर वर्स माता केunya सिरवात से इसमें पैर फल जाते तो मैं सुर्शती पुजा में अपने ही केंपस से करता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे हमारे साथ पीछे गन्ना के भी पेड़ हैं, इन गन्ना के बिरिक्ष को छट पुजा में हमारे अपने ही खेट से, यहाँ विद्या एजुकेशन के खेट से ही इसका परियोग करते हैं, तो यह हमारे विद्या एजुकेशन के नए केंपस, जो उमीद है दो साल में एक नया रूप लेगा और एक हैतिहासिक अस्थल होगा, और आप सभी के सहयोग से अब धीरे-धीरे बढ़िया रूप धीरे-धीरे इसके तैयार हो रहा है, तो इस केंपस क भी आपको हमने दिखाया, चुके आप विद्या एजुकेशन परिवार के एक हम हिशा हैं, और आप सभी को इस केंपस से तहे दिल से धन्यवाद.